हेलो दोस्तों, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस Cricket में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीसरे टेस्ट सीरीज मैच की, जो कि खेले जाने वाला है India vs England के बीच में। और ये जो मैच है वो खेले जाएगा राजकोट के सौराष्ट्र Cricket एसोसिएशन जो मैदान है उसमें। और ये जो मैदान है वो टेस्ट की जगत में एक नया ग्राउंड है और यहाँ पे जो है भर भर के रन बनता है। तो आइए हम इस वीडियो में देखेंगे कि कौन सा प्लेयर है जो इस ग्राउंड पे बहुत ही अच्छा खेला हुआ है, कौन सा प्लेयर है जो इस टीम के खिलाफ बहुत अच्छा खेला हुआ है, किसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा चल रहा है करेंटली, ठीक है। और ये गलती आप बिल्कुल मत करिएगा कि बिल्कुल बॉलर फ्रेंडली टीम बनाइएगा, क्योंकि इस ग्राउंड पे बहुत ज़्यादा रन बनता है और कितना रन बनेगा ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा अभी के अभी। और अगर आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं हुए हैं दोस्तों तो जाइए टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पे मैं जीएल की भरपूर टीम देता हूँ। पिछले लास्ट मैच में जो है आपने देखा होगा कि मैंने जो भी जीएल की टीम दी थी उसमें सारे के सारे प्लेयर मेरे चले हुए थे, बहुत खतरनाक फॉर्म में चले हुए थे और हमने अच्छा खासा विन किया हुआ है। तो जाइए टेलीग्राम चैनल मेरा चेकआउट कर लीजिए, अगर आपको विश्वास नहीं हो तो। वहाँ पे मैं लाइव पिच रिपोर्ट भी आपके साथ शेयर करता हूँ, ताकि जो है जब भी आप अपनी टीम बनाए तो एटलीस्ट आपके पास डेटा की कोई कमी ना हो। तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए एक सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना है। नीचे इसी इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे यहाँ पे मोर का बटन होगा, बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उस टेलीग्राम चैनल पे लिंक पे क्लियर करेंगे आप तो जो है क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे ज्वाइन का बटन होगा, जाके उसको सिंपली ज्वाइन कर लेना है। और उसके बाद आपने एक बार ज्वाइन कर लिया, सारा काम मेरा है, डेटा प्रोवाइड करना, एनालिसिस बताना, कौन सा प्लेयर चलने वाला है, कौन सा प्लेयर को आपको पिक करना चाहिए, किसको कैप्टन बनाना चाहिए, किसको वाइस कैप्टन बनाना चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं टेलीग्राम चैनल पर डिस्कस करता हूँ। तो जाइए उसको ज्वाइन कर लीजिए सिंपल तरीके से। आपने I hope इतना कर लिया होगा। अब मेरी बारी है, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके की आपको टीम बनानी है। उससे पहले सबसे पहले हमें क्या देखना होगा कि यहाँ पे जो है पिच रिपोर्ट क्या बोलती है सौराष्ट्र Cricket स्टेडियम की, जो राजकोट में स्टैब्लिश है और ये होम ग्राउंड है, आप ये बोल सकते हैं रविंद्र जडेजा का, ठीक। तो यहाँ पे रविंद्र जडेजा बहुत ही तगड़े अभी तक खेले हुए आए आए हैं, ठीक है। प्रॉबल प्लेइंग इलेवन में है या नहीं है, इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं यहाँ की पिच रिपोर्ट। तो जो है जो पिच है वो आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ बैटिंग फ्रेंडली पिच है। फर्स्ट टू डेज यानी दो दो दिन तक ये भयंकर जो है बैट्समैनों को फेवर करती है। यानी यानी इसका मतलब ये है कि टॉस यहाँ पे बहुत ज़्यादा मैटर करने वाला है कल के मैच के लिए, कि जो टीम टॉस जीतेगी वो बैटिंग करना ज़्यादा प्रेफर करेगी और हमको उसके बैट्समैन को अपनी टीम में ज़्यादा से ज़्यादा पिक करके चलना है कल के मैच में, ये याद रखिएगा। ठीक, जो स्पिनर्स हैं वो भी मतलब ये समझ लीजिए कि विकेट लेते हैं बट दो दिन के बाद, है ना, दो दिन के बाद। वेदर जो है कल का होने वाला है थर्टी थ्री डिग्री सेल्सियस, यानी वहाँ पे अच्छा खासा गर्मी होगा और जो है बारिश का खुद तो कोई चांस ही नहीं है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, हम देखते हैं कि स्कोरिंग पैटर्न क्या है। अभी तक यहाँ पे दो मैच हुआ है जिसमें से होम साइड यानी टीम इंडिया जो है एक मैच जीती है और एक मैच जो है यहाँ पे ड्रॉ रहा है। हाईएस्ट इनिंग स्कोर जो है यहाँ पे छः सौ उनचास रन का है नौ विकेट के नुकसान पे, और लोवेस्ट जो है एक सौ इक्यासी रन का है दस विकेट के नुकसान पे। एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर देखिए पाँच सौ पंचा तिरानवे रन बना हुआ है। सेकेंड इनिंग का तीन सौ चौंतीस, थर्ड इनिंग का जो है दो सौ अट्ठाईस और फोर्थ इनिंग का आपको जो है एक सौ बहत्तर रन देखने को मिलेगा। तो ये जो स्टैट्स हैं, इन स्टैट्स में हमको ये भी पता करना होगा कि कौन सा ऐसा बॉलर है जो बॉलिंग करता है और विकेट लेता है और कौन सा ऐसा बैट्समैन है जो बैटिंग करके विकेट लेता है। उसके लिए हमें क्या देखना पड़ेगा, जो यहाँ पे मैचेस खेले गए हैं उनके रिकॉर्ड्स, स्टार्टिंग के दो मैचेस का रिकॉर्ड हम देख लेते हैं। दोनों मैच जो है एक इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज खेला गया था और इंग्लैंड वर्सेस जो है इंडिया खेला गया था। उसमें जो है आपको फर्स्ट इनिंग में देखिए छः सौ उनचास रन पे इंडिया ने डिक्लेयर किया हुआ है, वेस्ट इंडीज जो है एक सौ इक्यासी रन पे ऑल आउट हो गई है। ठीक, इसमें पेसर को छः विकेट और स्पिनर को आपको बारह विकेट देखने को मिलेगा। टोटल इन उन्नीस विकेट गिरा हुआ है, जिसमें से बारह विकेट स्पिनर को मिला हुआ है, है ना, बारह विकेट स्पिनर को मिला हुआ है। फिर फॉलो ऑन खेला है इन लोगों ने और फॉलो ऑन में भी एक सौ छियानवे रन दस विकेट के नुकसान पे, यहाँ के दसों के दसों विकेट किसको मिले, स्पिनर को मिले। यानी आपको कल के मैच के लिए स्पिनर तो लेके चलना ही चलना है अगर अगर आप बात करते हो विकेट की तो। अगर इंग्लैंड की हम बात करें, जो दूसरा मैच यहाँ पे था, वहाँ पे पाँच सौ सैंतीस रन इंग्लैंड पहले खेलते हुए पाँच सौ सैंतीस रन बनाई दस विकेट के नुकसान पे। इंडिया जो है पहले खेलते हुए एक सौ अट्ठासी रन बनाई दस विकेट के नुकसान पे। यानी टोटल बीस विकेट गिरा हुआ है, जिसमें से चौदह विकेट जो है स्पिनर और छह विकेट कौन है, छह विकेट कौन है, पेसर, है ना। अब तीसरे इनिंग की बात करें तो इंग्लैंड जो है 260 रन पे डिक्लेयर कर दी और इंडिया जो है उसको आ, मतलब ड्रॉ हो, हो गया ये मैच और एक सौ बहत्तर रन छह विकेट के नुकसान पे। इसमें टोटल कितना, नौ विकेट गिरा, जिसमें से आठ विकेट स्पिनर को मिला हुआ है और एक विकेट आपके पेसर को मिला हुआ है। टोटल अभी तक इन दोनों मैचेस की अगर हम बात करें तो स्पिनर को चौवालीस विकेट मिला हुआ है, वहीं अगर हम पेसर की बात करें तो मात्र और मात्र तेरह विकेट मिला हुआ है। यानी कल के मैच के लिए भी स्पिनर बहुत ज़्यादा अहम होंगे, ठीक है, अगर आप बात करेंगे विकेट टेकिंग एबिलिटीज़ की तो, ठीक है। तो इतना तो पता चल गया कि कल के मैच में हमें किसको लेना है, स्पिनर्स को लेना है, है ना। अब हम बात कर लेते हैं इन दोनों टीमों के हेड टू हेड मैचेस की। तो अभी तक 133 टेस्ट मैच खेले गए हैं, जिसमें से 32 टेस्ट मैच जो है टीम इंडिया जीती है और इक्यावन टेस्ट मैच जो है इंग्लैंड जीता हुआ है और 50 टेस्ट मैच जो है ड्रॉ रहा है इन दोनों के बीच में।
रिसेंट फॉर्म इन दोनों की अगर हम बात करें तो लास्ट मैच जो है इंडिया जीत के आ रही है और उसके पहले इंडिया हारी थी और बुरी तरीके से हारी थी। इंग्लैंड जो है लास्ट मैच हार के आ रही है और इंग्लैंड जो है उसके पहले वाला मैच जीती थी। अब हम बात कर लेते हैं कि पॉसिबल प्लेइंग इलेवन कल के मैच के लिए क्या होने वाली है। तो आपको प्लेइंग इलेवन प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन यही होगा। रोहित शर्मा, जायसवाल, गिल, सरफराज, रजत पाटीदार, ध्रुव जुरेल, रविचंद्रन अश्विन, अक्षर पटेल, कुलदीप, जसप्रीत बुमराह और सिराज, ये होने वाले हैं आपके कल के मैच के बॉलर प्लेइंग इलेवन, है ना। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि प्लेयर्स में ओपनिंग जो करने आता है उनका रिसेंट फॉर्म कैसा है। यानी रोहित शर्मा की अगर हम बात करें तो इनका रिसेंट फॉर्म कई दिनों से, कई महीनों से कुछ खासा चल नहीं रहा है। तो I hope कि कल अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो रोहित शर्मा को आप अपने कैप्टन बना सकते हैं, ठीक है। कैप्टन कैप्टन बनाने के प्रबल दावेदार होंगे, या वीसी तो आप बना के चलिएगा कल के मैच के लिए। इन दोनों में से मैं किसी एक को वीसी बना के चलूंगा, ठीक है। यशस्वी जायसवाल भी बहुत तगड़े फॉर्म में है, लास्ट मैच में 209 रन बनाया था, ठीक है। उसके पहले 80 रन, 15 रन, ऐसा कुछ फॉर्म है इनका। हेड टू हेड में छिहत्तर का एवरेज है और यहाँ जो है आपका छत्तीस का एवरेज है रोहित शर्मा की अगर बात करें हेड टू हेड में तो। तो इन दोनों में से अगर अगर आप दोनों को ले रहे हैं, है ना, अगर आप दोनों को ले रहे हैं तो आपको जो है इसमें से एक को आपको वीसी बना के चलना होगा, इतना याद रखिएगा अगर टीम इंडिया कल के मैच के लिए बल्लेबाजी कर रही है तो, है ना। नंबर तीन पे शुभमन गिल, ये भी अच्छा आ, कल के पिछले मैच में चौंतीस रन बनाए, बहुत अच्छे दिख रहे थे, बहुत दिनों से फॉर्म में नहीं है, हेड टू हेड में अट्ठारह का एवरेज है, ठीक। तो इनको आप जो है आ, कल के मैच के लिए जीएल में अगर ट्राई करना है तो मैं तो ड्रॉप करके चलूँगा, अगर आपको ट्राई करना है तो आप कर सकते हैं। सरफराज को मैं अपनी टीम में लेकर के मैच के लिए लेके चलूंगा अगर सरफराज खेलते हैं तो। रजत पाटीदार को आप ड्रॉप करके चल सकते हैं, ठीक है। अगर ड्रॉ पहले बैटिंग करी तो मैं तो ऊपर के चार बल्लेबाजों में, पांच बल्लेबाजों में से तीन से चार बल्लेबाज लेने वाला हूं दोस्तों, ठीक है, इतना याद रखिए। ध्रुव जुरेल को आप ड्रॉप करके चल सकते हैं क्योंकि एक नए प्लेयर हैं, अभी पहले मैच है तो कुछ ज़्यादा कुछ उम्मीद नहीं है। अब यहाँ से हम बात करते हैं रविंद्र चंद्र अश्विन और अक्षर पटेल। बापू का भी ये होम ग्राउंड है नियर अबाउट अगर आप बोल सकते हैं तो, तो इन दोनों को आपको अपनी टीम में रखना है, है ना। अगर हेड टू हेड मैचेस की बात करें रविंद्रचंद्र अश्विन की तो सैंतीस का एवरेज है एज अ बैट्समैन और उनतालीस इनिंग में संतानवे विकेट ले चुके हैं। अक्षर पटेल जो है 19 का एवरेज है एज अ बैट्समैन और 10 इनिंग में जो है 32 विकेट ले चुके हैं। तो इन दोनों को मैं अपनी टीम में कल के मैच के लिए लेके चलूंगा। चाइना मैन कुलदीप यादव को भी लेके चलूंगा अपनी टीम में और सिराज को ड्रॉप करके मैं बुमराह को भी अपनी टीम में लेके चलूंगा। यानी चारों चार गेंदबाज तो कल के मैच के लिए ये मेरे फिक्स हो जाएंगे, इतना तो फिक्स है, है ना। तो ये रही एनालिसिस मेरी तरफ से टीम इंडिया की। अब हम बात करते हैं इंग्लैंड की तरफ से कि इंग्लैंड में किसको किसको लेना है। तो जैक क्रॉली और बेन डकेट ये आते हैं ओपनिंग करने के लिए। Ollie Pope, Joe Root, Ben Stokes और जो है सॉरी जॉनी बेस्ट्रो और Ben Stokes, Ben Foakes, Rehan Ahmed, Tom Hartley, Jason जेम्स एंडरसन और जो है यहाँ पे बसीर होने वाले हैं कल के मैच के लिए। ये playing eleven probable playing eleven होने वाली है। तो यहाँ पे भी आप देखिए टॉम हार्टली और रेहान और बसीर, ये तीनों के तीनों क्या हैं, स्पिनर हैं। तो इन तीनों को भी आप आपको अपनी टीम में कहीं ना कहीं तो जगह देनी ही पड़ेगी। और एंडरसन और बुमराह में से किसी एक को आप अपनी टीम में एज अ फास्ट बॉलर ले सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के पास वो क्वालिटी है कि पिच का ज़्यादा इफेक्ट भी नहीं रहेगा तो भी ये विकेट मारने में सक्षम रहते हैं। अब हम बात करते हैं क्रॉली की। तो क्रॉली जो है पिछले मैच में छिहत्तर और तिहत्तर रन बना के बेहतरीन फॉर्म में थे। हेड टू हेड में उन्नीस का एवरेज है इनका। वेन्यू पे कुछ खासा अभी तक खेला नहीं है, तो मैं ये मान के चलता हूँ कि कल के मैच के लिए क्रॉली जो है अगर पहले बैटिंग करती है फर्स्ट इनिंग में इंग्लैंड, तो क्रॉली को हम लेके चल सकते हैं। अगर सेकेंड इनिंग में बैटिंग करती है तो मैं इनको ड्रॉप करके चलने वाला हूँ, है ना। बेन डकेट को मैं कल के टीम में अपने लूंगा, क्योंकि लगातार ये चार पांच मैच से फ्लॉप चल रहे हैं, तो कल के मैच से आ, कल के मैच में पूरे चांसेस हैं इनके चलने के, तो इसलिए मैं जो है आ, इनको अपनी टीम में रखूंगा। और जीएल की अगर पहले हो रहा है, क्या नाम है, पहले है, अगर मान लीजिए पहले अगर इंग्लैंड बैटिंग कर रही है तो आपको जीएल की टीम में बेन डकेट को आप जो है लेके चलिएगा। पहले अगर पहले फर्स्ट इनिंग में बैटिंग कर रही है तो सेकेंड इनिंग में बैटिंग कर रही है तो बेन डकेट को आप लेके चल सकते हैं। ओली पॉप और जो रूट में आपको जो रूट को लेना ही लेना है। ओली पॉप जो है स्पिन बैट्समैन अच्छे हैं, ठीक है, और आप जो है आप देख सकते हैं कि ये हमेशा आपके उनतीस का एवरेज है इनका, ठीक है, और ये बैटिंग लंबा करते हैं। यानी अगर अगर आप जो है स्टार्ट, अगर ये पहले फर्स्ट इनिंग में पहले इंग्लैंड बैटिंग करती है तो इन चारों में से ऊपर के चार बल्लेबाज में से तीन बल्लेबाज मैं लेके चलने वाला हूं कल के मैच के लिए। जॉनी बेस्टो को मैं ड्रॉप करके करके चलूंगा, बेन स्टोक्स को मैं अपनी टीम में कल के मैच के लिए लेके चलूंगा, इतना मैं बता दे रहा हूं, क्योंकि ये एक बड़ा प्लेयर है और ये अच्छी पिच है। यहाँ पे वेन्यू पे आप देखिए एक सौ सत्तावन का एवरेज है इनका, ठीक है, हेड टू हेड में इनका सत्ताईस का भले हो, लेकिन यहाँ पे बहुत तगड़ा खेले हुए हैं, इसलिए आप इनको लेके जा सकते हैं। बेन फॉक्स को मैं ड्रॉप करके चलूंगा कल के मैच के लिए, ठीक है, और अगर जुरेल और बेन फॉक्स में अगर किसी एक को लेना पड़े तो मैं ध्रुव जुरेल के साथ जाना, जिसकी जिसकी पहले बैटिंग आई, ठीक है, उनके विकेट कीपर के साथ जाना प्रेफर करने वाला हूं, क्योंकि ये दोनों सेम मोर और लेस सेम ही है। रेहान अहमद की बात करें तो रेहान अहमद लास्ट मैच में जो है बहुत ही अच्छा परफॉर्म किए थे, छः विकेट लिए थे, ठीक है, और बहुत तगड़े स्पिनर हैं, लेग स्पिनर हैं। अगर बैटिंग की बात की तो ठीक ठाक बैटिंग भी कर लेते हैं, ठीक। तो अगर आपको जीएल की टीम में थोड़ा सा रिस्क लेना है तो आप रेहान को अपनी टीम में रख सकते हैं। फाइनल टीम के में रहेंगे या नहीं रहेंगे आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो जाइए और टेलीग्राम चैनल प्लीज़ पक्के से ज्वाइन हो जाए हो जाइए, क्योंकि आपका वहाँ पे बेनिफिट होता है। मैं बहुत सारे स्क्रीनशॉट अपने सब्सक्राइबर का ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ वहाँ पे कि कितने लोग कहाँ कहाँ विन कर रहे हैं। टॉम हार्टली की बात करें तो उन्होंने फर्स्ट मैच में देखिए सात विकेट लिया था, इस वाले मैच में चार विकेट लिया था, क्योंकि पहले वाला जो इनिंग है फ़र्स्ट वाला मैच का, ठीक है, इसमें क्या है कि बॉलर्स को सपोर्ट मिल रहा था और यहाँ भी बॉलर्स को, स्पिन बॉलर को बहुत सपोर्ट है। तीसरे और चौथे इनिंग में तो बहुत ज़्यादा ही सपोर्ट है, तो इसलिए आप जो है टॉम हार्टली के साथ जा सकते हैं। एंडरसन और बुमराह में से आपको किसी एक को चूज़ करना है, क्योंकि ये दोनों ही क्वालिटी बैट्स बॉलर्स हैं, ठीक है, तो आप इनके साथ जो है आ, में से किसी एक जा सकते हैं। शोएब बशीर को मैं कल के मैच के लिए ड्रॉप करके चलूँगा, ठीक है, क्योंकि इनके पास अभी वो एक्सपीरियंस नहीं है और शायद उस तरीके से अभी आ, खेलना भी आ, नहीं है, खेले भी नहीं इस ग्राउंड पे, इसलिए मैं कल इनको थोड़ा ड्रॉप करके चलने वाला हूँ कल के मैच के लिए। जो फाइनल टीम होगी आपको जो है टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो जाइए उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा, एक प्यारा सा कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में जाके, ठीक है। जय हिंद।